अगर नवरात्रि में दिख जाए ये सपना तो समझो बदलने वाली है आपकी किस्मत। आजकल नवरात्रों का बेहद ही पावन पर्व और शुभ दिन चल रहे हैं। नौ दिनों तक चलने वाले इस पावन पर्व का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व है। मान्यता है कि नौ दिनों में की जाने वाली पूजा का फल कई गुना अधिक भक्तों को मिलता है। इसीलिए लोग इन नौ दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए व्रत, पूजा और रात्रि जागरण भी करते हैं। जो भी लोग देवी माँ को प्रसन्न करने के लिए पूजा उपवास करते हैं, उन्हें ये जानने की इच्छा रहती है कि क्या उनकी आराधना सफल होगी या नहीं। आज हम आपको कुछ ऐसे सपनों के बारे में बताने जा रहे हैं जो बहुत ही शुभ होते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि व्यक्ति को नवरात्रि के दिनों में कुछ खास सपने दिखाई दें तो ये बहुत ही शुभ संकेत होता है। तो आइए जानते हैं उन्हीं सपनों के बारे में। सपने में उल्लू दिखना। स्वप्न शास्त्र अनुसार यदि नवरात्रि में आपको सपने में उल्लू दिखाई दे तो ये बेहद शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि सपने में उल्लू दिखने का अर्थ है कि माता रानी आपकी पूजा से प्रसन्न है और बहुत ही जल्द आपके घर पर धन धान्य और खुशियाँ दस्तक देने वाली हैं। सपने में सांप दिखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में सांप का दिखना कई मायनों में शुभ अशुभ फल देता है, लेकिन यदि नवरात्रि में सपने में सांप एक जगह बैठा हुआ दिखाई दे तो ऐसा सपना संकेत देता है कि आपको जल्द ही धन लाभ और कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। सपने में शंख दिखाई देना। शंख का संबंध पूजा पाठ से होता है। कहा जाता है कि इसकी ध्वनि व्यक्ति को पॉजिटिव एनर्जी से भर देती है। स्वप्न शास्त्र अनुसार यदि नवरात्रि के पावन मौके पर सपने में शंख दिखाई दे तो ऐसा सपना व्यक्ति को जीवन में तरक्की मिलने के संकेत देता है। शंख की ध्वनि की तरह ही देवी माँ की कृपा से आपकी ख्याति भी पूरे विश्व में गूंज सकती है। सपने में कन्या देखना। स्वप्न में कोई भी छोटी कन्या देखना बड़ा ही शुभ माना जाता है। यदि नवरात्रों के दौरान कोई व्यक्ति खुद को कन्या को सिक्का देते हुए देखता है तो इसे बहुत ही शुभ संकेत समझा जाता है, क्योंकि कन्या को साक्षात दुर्गा जी का रूप मानकर नवरात्रों में उनकी पूजा की जाती है। ये सपना संकेत देता है कि देवी माँ की आप पर विशेष कृपा है। सपने में माँ लक्ष्मी जी को देखना। नवरात्रि के दिनों में यदि किसी व्यक्ति को माता रानी खुद सपने में दर्शन देती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। अगर आपके सपने में माँ लक्ष्मी जी दर्शन दे तो ये समझ लें कि आपको धन लाभ होने वाला है।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।